देश में Corona का कहर लगातार बढ़ रहा है, हर तरफ लोग परेशान हैं। ऐसे में बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो इतने मुश्किल समय में भी लोगों की मदद के लिए बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं और लोगों के लिए इंसानियत की मिसाल कायम कर रहे हैं। ऐसी ही एक खबर गुजरात से सामने आई है, जहां चार महीने के गर्भवती नर्स लगातार मरीजों की देखभाल कर रही है। इससे भी बड़ी बात यह है कि ये नर्स दिन भर रोजा रखकर अपना धर्म भी निभा रही है। जानकारी के मुताबिक इस नर्स का नाम नैन्सी आयजा मिस्त्री और ये चार महीने की गर्भवती है। इसके बावजूद वह लगातार सूरत के कोविड केयर सेंटर में ड्यूटी निभा रही हैं। रमजान के महीने में नैन्सी रोजा रखकर अपना धर्म और मरीजों की देखभाल कर अपना फर्ज बहुत अच्छे से निभा रही हैं। उनका कहना है कि मैं नर्स की तरह अपनी ड्यूटी कर रही हूं, मेरे लिए लोगों की सेवा ही सबसे बड़ी इबादत है। सूरत के अलथान इलाके में स्थित सूरत महानगर पालिका के कम्युनिटी हॉल में कोविड केयर सेंटर शुरू किया गया। इस कोविड सेंटर में Corona पॉजिटिव लोगों का इलाज चल रहा है। मरीज इतने ज्यादा हैं कि चौबीस घंटे यहां डॉक्टर और नर्स कार्यरत हैं। इन्हीं में से एक है सिस्टर नैन्सी आयजा, चार महीने प्रेग्नेंट नर्स जो इस कोविड सेंटर की शुरुआत से वहां ड्यूटी कर रही है। उनतीस वर्षीय नैन्सी Corona से बिना डरे लगातार अपनी सेवाएं दे रही है। प्रेगनेंसी में नैन्सी की रोग प्रतिरोधक क्षमता पर भी असर पड़ रहा है। उनकी साथी नर्स के मुताबिक नैन्सी को अभी संक्रमण होने का खतरा है। बावजूद इसके वो पूरी तरह से अपनी ड्यूटी के प्रति समर्पित हैं। भूखे और गर्भवती रहते हुए इस तरह ड्यूटी करना उनकी सेहत पर क्या असर डालेगा, ये तो कोई डॉक्टर ही ठीक ठाक बता सकता है। फिलहाल हम इतना कह सकते हैं कि इस Corona काल में किसी सुपर हीरो के आने की आकांक्षा मत कीजिए, बल्कि अपनी नजर घुमाकर देखिए, नैन्सी आयजा जैसे हीरो हमारे आसपास ही मौजूद है। ऐसी कुछ और खबरों के लिए newsmx के साथ बने रहें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकॉन को भी जरूर दबाएं।
सभी अहम खबरों के लिए newsmx को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकॉन को जरूर दबाएं। लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें।